हाय एवरीवन, मैं Vartika स्वागत करती हूँ अपने चैनल पे। I hope आप सब अच्छे होंगे। हम Bihar Scert history कर रहे थे, हिस्ट्री का क्लास एट्थ स्टार्ट किया था जिसमें फर्स्ट पार्ट हो गया था। अभी सेकंड पार्ट करेंगे। ये तीन पार्ट में वीडियो होगी क्योंकि क्लास एट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मॉडर्न इंडिया, आधुनिक भारत के बारे में इसमें बताया गया, जिसमें नेशनल मूवमेंट भी है। कई सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आपको इसी बुक से देखने को मिल जाएंगे, या जनरली किसी भी एग्जाम में यहाँ से इस टॉपिक से क्वेश्चन आते ही आते हैं। तो इनको हम डिटेल में जानने की कोशिश करेंगे कि कुछ भी पॉइंट मिस ना हो। और ये सेकंड पार्ट में हम चैप्टर सिक्स टू टेन करेंगे। प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, अगर आपने अदर समरी वीडियोस नहीं देखी है, रिवाइज़ नहीं किया। देखिए रिवीजन बहुत इंपॉर्टेंट है, हम पढ़ तो लेते हैं लेकिन रिवीजन नहीं करते, इसकी वजह से एग्जाम में कुछ गड़बड़ हो जाती है। तो रिवाइज़ ज़रूर करिए, मल्टीपल टाइम कुछ भी काम करते हुए आप वीडियोज़ को सुन लिया करें तो वो पॉइंट आपके माइंड में रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चैप्टर सिक्स है अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह। और वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बारे में सबसे पहला जो क्वेश्चन है ये है कि भारतीय सैनिकों की क्या शिकायतें रही थी उस टाइम पे। तो भारतीय सैनिक सबसे ज़्यादा कहाँ के थे? अवध प्रांत के भारतीय सैनिक रहे थे। अंग्रेजी सेना में सबसे ज़्यादा सैनिक कहाँ के थे? तो अवध प्रांत के थे। ठीक है, इनको वेतन कम दिया जाता था, जो अंग्रेजी सैनिक थे उनके मुकाबले वेतन कम दिया जाता था, दूसरा शिकायत थी। थर्ड, इनका जो प्रमोशन होता था वो सूबेदार या जो हवलदार है इनसे ऊपर होता ही नहीं था। ठीक है, अब फोर्थ दिक्कत ये थी कि उस समय अठारह सौ छप्पन में कानून आया था जिसके तहत भारतीय सैनिक को दूसरे देशों में युद्ध करने के लिए सेना समुद्र पार करके जाना पड़ता था। अब हिंदू धर्म के लिए समुद्र पार करना एक पाप था उस टाइम। ठीक है, तो ये एक दिक्कत रही थी, उनके साथ अपमानजनक व्यवहार किया जाता था। अब एक अगला क्वेश्चन अगर ऐसे बन सकता है कि तत्कालिक रीज़न क्या रहा था, तत्कालिक कारण क्या रहा था अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का। तो तत्कालिक रीज़न में मतलब जो उस समय इमीडिएट कॉस्ट था उसका, वो ये था कि नए इनफील्ड राइफल्स का यूज़ किया जाता, न्यू इनफील्ड राइफल्स आई थी, ठीक है, अंग्रेजी सेना में, जिसमें क्या होता था, कारतूस, जो कारतूस होता था, कारतूस की जो कवर होता है वो गाय और सुअर की चर्बी का बना था। अब गाय हिंदुओं के लिए एक पवित्र चीज़ है, जिनको अब ऑब्वियसली गाय को माता कहते हैं, और मुसलमानों के लिए सुअर निषेध होता है। तो इसीलिए दोनों को लगा कि ये तो हमारे धर्म भ्रष्ट करने के लिए लोग जानबूझ के लाए हैं, इस वजह से सैनिकों ने विद्रोह कर दिया था। ये तो तत्कालिक रीज़न था। अगर दीर्घकालिक मतलब एक लॉन्ग टर्म में क्या दिक्कतें चल रही थी तो उनके बारे में मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया भी था कि एक विलय नीति चल रही थी डलहौजी की, जिसको डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्से कहते हैं। ये नीति के तहत कई सारे राज्यों को मिला दिया गया था, जैसे कुशा अवध के ऊपर कुशासन का आरोप लगा के मिला दिया गया था, झांसी को, नागपुर को, उदयपुर, बघाट, इन सबको अंग्रेजों ने हड़प लिया था। तो ये नीतियों की वजह से, ये लॉन्ग टर्म रीज़न की वजह से सब गुस्सा तो थे ही, और सैनिकों ने इमीडिएट एक शुरू कर दिया ये दिक्कत।
अब विद्रोह का आरंभ कहाँ से हुआ था? तो विद्रोह की शुरुआत सबसे पहले इसका विरोध किसने किया है? मंगल पांडे ने किया है। मंगल पांडे कहाँ गए थे? तो बैरकपुर छावनी के थे। कौन सी छावनी के? बैरकपुर छावनी के। इन्होंने मार्च अठारह सौ सत्तावन में उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन को विद्रोह करने पर इनको फांसी पे लटका दिया जाता है और इन्होंने एक अफसर की हत्या भी कर दी थी, हमला कर दिया था और इसकी वजह से उनको फाइनली फांसी पे लटका दिया जाता है। अब अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह औपचारिक रूप से कब शुरू होता है? मतलब वो तो एक जस्ट एक इंसिडेंट हुआ था मंगल पांडे जी के द्वारा। उसके बाद एक एक जो मेन औपचारिक शुरुआत है वो हुई है 10 मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ की छावनी से, ठीक है। तो अगर पूछा जाए अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह कहाँ से शुरू हुआ तो मेरठ से शुरू हुआ। अच्छा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी मैं साथ में डिस्कस करते हुए चलूँगी जो क्वेश्चन आए हुए हैं इस टॉपिक से। तो यहाँ पे मेरठ से शुरुआत हुई है और ये डेट इंपॉर्टेंट है, याद रखना। अब इन लोगों ने मिल करके क्या किया, दिल्ली का शासक घोषित कर दिया जाता है, सम्राट घोषित कर दिया जाता है बहा मुगल के अंतिम शासक बहादुर शाह जफर को, ठीक है। तो मुगल के अंतिम शासक कौन थे? बहादुर शाह जफर, जिनको बहादुर शाह द्वितीय भी कहा गया। इनको दिल्ली का सम्राट या शासक घोषित घोषित कर दिया जाता है, उनको गद्दी पे बैठा दिया जाता है विद्रोह के चलते, क्योंकि ये सब इधर उधर मारपीट वगैरह सब करते हैं, उसके बाद उनको बैठा दिया जाता है। अभी मेरठ और दिल्ली वाले, दिल्ली दोनों शहरों में शहरी लोगों का बहुत बड़ा वर्ग उनके साथ दे रहा था, उनका साथ दिया उन्होंने। अब बगावत जब फैलने लगी तो यहाँ से कुछ दो तीन पॉइंट और क्लियर कर लेते हैं जो कि पूछे भी जा सकते हैं। जैसे उस टाइम पे महारानी कौन थी? तो उस टाइम पे महारानी थी विक्टोरिया। ब्रिटेन की महारानी कौन थी? विक्टोरिया थी। उस टाइम पे पीएम कौन थे? तो पाम स्टेन थे। कौन था? पाम स्टेन थे। और जो ये विद्रोह हुआ था इसका चिन्ह क्या था, प्रतीक क्या था? तो रोटी और कमल था, रोटी और कमल। तो ये तीन पॉइंट आपको क्लियर रखने हैं, साथ में भी और भी पॉइंट बता दूंगी। अच्छा हाँ, एक प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछा गया था कि उस टाइम पे अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के टाइम पे कौन सा उर्दू कवि था, मतलब उर्दू कवि उस टाइम पे आ, उन, उस टाइम पीरियड में रहे थे, तो गालिब रहे थे, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा गया है। अब इन विद्रोह का नेतृत्व कौन कर रहा था? तो जो ज़मींदार थे, नवाब थे या फिर कोई राजा जिनका राज हड़प लिया गया हो, वो कर रहे थे। यहाँ पे ये जो पॉइंट है, एक चार्ट दे है ना, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मतलब मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसको अच्छे से एक बार रिवाइज़ कर लीजिएगा, या मैं अभी यहाँ पे जो डिस्कस कर रही हूँ उतना पॉइंट तो आपको याद ही करना है। जैसे दिल्ली में किसने नेतृत्व किया था? तो दिल्ली में बहादुर शाह जफर और बख्त खान ने नेतृत्व किया था। इनको दबाने के लिए, विद्रोह को दबाने के लिए ब्रिटिश नायक कौन थे? निकलसन और हडसन। तो ऐसे याद रखेंगे कि जो बहादुर शाह जफर थे ना, उनको निकलने को कहा था, निकलने और हट, हटने को कहा था। किसने? निकलसन और हडसन ने। तो ये दिल्ली में थे। उसके बाद कानपुर में कौन रहते? तो नाना साहब और तात्या टोपे रहते। नाना साहब को धोंडू पंत कहा जाता था, ठीक है। और तात्या टोपे का वास्तविक नाम था रामचंद्र पांडुरंग, रामचंद्र पांडुरंग। ये इनको हटाने के लिए कौन आए थे? कैम्बेल आए थे। नेक्स्ट है अवध के लखनऊ के बेगम हजरत महल। अवध में नेतृत्व किसने किया था? बेगम हजरत महल ने किया था। इनका विद्रोह दबाने के लिए कैम्बेल रहे थे। अब झांसी में किसने किया था? तो झांसी में सबको पता है रानी लक्ष्मीबाई ने किया था। तात्या टोपे भी सपोर्ट में रहे थे, लेकिन रानी लक्ष्मीबाई ही ऑप्शन में मिलेगा, तो वो क्लिक करेंगे, टिक करेंगे। और फिर इसको दबाने के लिए ह्यूरोज आए थे। तो ये क्वेश्चन ये सबसे ज़्यादा पूछा जाता है जनरली।
कि झांसी में अगेंस्ट में कौन था रानी लक्ष्मीबाई के, तो हीरोज़ थे। इलाहाबाद में कौन थे? इलाहाबाद में लियाकत अली थे और यहाँ का विद्रोह दबाने के लिए नील रहे थे। बिहार सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर आप प्रीवियस उठा के देखेंगे तो कई बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है कि बिहार से अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? जगदीप जगदीशपुर वाले साइड से तो कुंवर सिंह ने किया था। और इसको हटाने के लिए कौन रहे थे विद्रोह को दबाने के लिए? टेलर और आयर। तो ऐसे याद रख सकते हैं, टेलर और आयर, ये दो लोग थे जिन्होंने कुंवर सिंह के अगेंस्ट में मतलब विद्रोह को दबाने का काम किया था। बरेली में कौन थे? तो खान बहादुर खां, खान बहादुर खां बरेली में रहे थे। फैज़ाबाद में मौलवी अहमदुल्ला अहमदुल्ला रहे थे और जबकि फ़तेहपुर में अजीमुल्ला रहे थे। तो फ़तेहपुर में अजीमुल्ला रहे थे और फैज़ाबाद में अहमदुल्ला रहे थे। और जो फ़तेहपुर है, फ़तेहपुर में नेतृत्व किसने किया था? जो दबाने का काम किया था रेनल्ड ने किया था। तो रेनल्ड ने किया था। अब ये पॉइंट आपको बहुत अच्छे से याद रखने हैं जितने भी यहाँ से जनरली क्वेश्चन पूछे गए हैं। अब ये जो मैंने बताया इसी को थोड़ा सा डिटेल में जान लेते हैं कि अंग्रेज़ों ने आ, क्या किया था। कानपुर में कानपुर में मराठों के आखिरी पेशवा कौन थे? तो आखिरी पेशवा रहे थे बाजीराव द्वितीय। बाजीराव द्वितीय के जो दत्तक पुत्र थे नाना साहब, इन्होंने कानपुर में नेतृत्व किया था और इनको पेंशन देना बंद कर दिया गया था, जिसकी वजह से ये भड़के हुए तो थे ही। इनके सहयोगी तात्या टोपे और अहमदुल्ला थे। लखनऊ में बेगम हजरत महल ने किया था, इनका शासन हड़प लिया गया था वहाँ पे। रानी लक्ष्मीबाई ने झांसी में किया था। और फैज़ाबाद में मौलवी अहमदुल्ला ने किया था, जो कि मैंने बताया भी, और उसके साथ में बेगम हज़रत महल के लिए भी लड़े थे ये, और बरेली में बख्त खां ने किया था। तो ये सारे पॉइंट क्लियर हो चुके हैं, बस आपको एक बार रिवाइज़ कर लेना है। आपके पास लूसेंट अगर होगी तो वहाँ पे वो चार्ट दे रखा हुआ है। अब मेन आ जाता है बिहार का। बिहार से क्वेश्चन पूछे गए हैं तो ये एकदम अच्छे से तैयार करिएगा कि बाबू कुंवर सिंह ने बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किया था। ये कहाँ के जमींदार थे? तो कुंवर सिंह आरा के पास स्थित जगदीशपुर के जमींदार थे। अब ये इन्होंने क्या किया, इन्होंने विद्रोह की योजना योजना नहीं बनाई थी, पहले से वहाँ पे बिहार में दानापुर छावनी है, ठीक है, दानापुर छावनी के सैनिक क्या कर रहे थे, विद्रोह कर रहे थे, जिसमें इन्होंने अपना सपोर्ट किया था। दानापुर छावनी के सैनिक विद्रोह कर रहे थे जिसमें कुंवर सिंह ने सपोर्ट किया था। अब यहाँ पे एक वहाबी आंदोलन की बात हुई है, लेकिन वो हम थोड़ा सा बाद में जानेंगे। कुंवर सिंह ने दानापुर छावनी के सैनिकों का सहयोग किया था और उस आरा शहर से अंग्रेजों का शासन खत्म कर दिया था। अब इसका प्रभाव जो उत्तर प्रदेश के कुछ क्षेत्रों में पड़ा, जैसे जो पास वाले बनारस, जौनपुर, आजमगढ़, बलिया, इन क्षेत्रों पे पड़ा था। अंग्रेजी सरकार ने इनके ऊपर पच्चीस हज़ार का इनाम रखा था। इन इनको प्र, मतलब इनसे प्रभावित होकर के जमींदार और किसान लोग भी प्रेरित हुए थे, उन्होंने भी सपोर्ट किया था। अब हो जाता है इनकी इन, इनकी जब मृत्यु हो जाती है कुंवर सिंह की, तब उनके बाद कौन नेतृत्व संभालता है? तब उनके बाद उनके भाई अमर सिंह के द्वारा छापा मार युद्ध शैली यानी कि छिपकर हमला करने से अंग्रेजों को काफ़ी परेशान किया था इन्होंने। और उसके बाद ये भी गिरफ्तार कर लिए जाते हैं, मुकदमा चलाया जाता है और अंतिम रूप से इनका निधन हो जाता है। तो यहाँ पे आपको याद रखना है कुंवर सिंह के बाद किसने नेतृत्व किया था? अमर सिंह ने नेतृत्व किया था। कहाँ से थे? आरा के पास स्थित जगदीशपुर से थे।
वहाबी आंदोलन क्या था? जब ये कुंवर सिंह यहाँ पे नेतृत्व कर रहे थे तो वहाँ पहले से ही वहाबी आंदोलन चल रहा था, ठीक है। अब वहाबी आंदोलन कहाँ पे, किस क्षेत्र में हुआ था? तो बिहार क्षेत्र में हुआ था, याद रखना है, इसीलिए बिहार के एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। वहाबी आंदोलन यहाँ पे पहले शुरू नहीं हुआ, पहले अरब में चल रहा था ये आंदोलन। मुसलमानों के एक सा-, सामाजिक और धार्मिक आंदोलन था, ये अंग्रेजों के खिलाफ नहीं था पहले। तो सामाजिक और धार्मिक स्थिति में जो बदलाव हो रहा था वो अरब में अब्दुल बहाव के द्वारा, अब्दुल बहाव के द्वारा ये आंदोलन शुरू किया गया था। अब उन्हीं के नाम पे आंदोलन का नाम बहावी आंदोलन पड़ा था। लेकिन भारत में ये इसकी शुरुआत किसने की है? सैयद अहमद तूती मीर, यहाँ नहीं लिखा हुआ है लेकिन तूती मीर अगर ऑप्शन में मिलता है तभी भी याद रख सकते हैं कि बहावी आंदोलन की शुरुआत भारत में सैयद अहमद तूती मीर ने की थी। पटना इसका के, बड़ा केंद्र था। कि दो प्रमुख नेता कौन थे? ठीक है, इसके दो प्रमुख नेता विलायत अली और इनायत अली। अगर आप तूती मीर का नाम नहीं मिलता है तो वहाँ पे विनायत अली और इनायत अली का नाम मिलेगा। इन्होंने बहुत ज़्यादा योगदान दिया था इस आंदोलन में। ये सामाजिक और धार्मिक सुधार आंदोलन था, लेकिन बाद में ये अंग्रेजी सरकार के खिलाफ हो गया था कि उनकी सत्ता को ख़त्म करना है। कब से कब के बीच में चला ये आंदोलन? अठारह सौ बाईस से अठारह सौ अड़सठ तक ये सक्रिय रहा था। इसका मतलब सत्तावन की क्रांति के दौरान वहाबी आंदोलन पहले से चल रहा था। कुछ और कुछ और जो वहाबी आंदोलन के नेता हैं उनके नाम देख लीजिएगा, क्योंकि अगर ऑप्शन में आ जाता है कि कौन थे कौन नहीं थे तो वहाँ से आप एलिमिनेट कर लेंगे। वहाबी आंदोलन के और नेता जो रहे थे वो मोहम्मद हुसैन, अहमदुल्ला, वा वाइज उल हक, वाइज उल हक रहे थे। इनको धोखे से गिरफ्तार कर लिया गया था। उसके बाद पीर अली, इनके इस विरोध के नेता पीर अली को अंग्रेजों ने गिरफ्तार करके उन्हें फांसी दे दी थी। तो ये कुछ नेता रहे थे वहाबी आंदोलन संबंधित। अब आपको एक प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन बताती हूँ। क्वेश्चन पूछा गया था कि जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी उसमें कौन सा बिहार का कौन सा क्षेत्र अप्रभावित रहा था? तो दानापुर, दानापुर तो छावनी थी, दानापुर, पटना, मुजफ्फरपुर, ये जगदीशपुर, ये सब तो रहे थे प्रभावित, ठीक है, मुजफ्फरपुर ये प्रभावित रहे थे। मुंगेर था ऑप्शन, अगर मुंगेर आता है तो मुंगेर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से अप्रभावित रहा था, ठीक है, ये पॉइंट याद रखना है। अच्छा, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय गवर्नर जनरल कौन था? गवर्नर जनरल क्यों कह रही हूँ, अभी बाद में ये वाइसरॉय बन जाएंगे, लेकिन अभी गवर्नर जनरल थे सत्तावन की क्रांति के समय वो कैनिंग थे, ठीक है, लॉर्ड कैनिंग। अब इस बॉक्स में एक घटना बताई गई जो कि उन्होंने देखा था कि कैसे लोगों के साथ क्या गलत हुआ है। तो वहाँ पे ये मांझा, सिर्फ इतना याद रखना है एग्जाम पर्सपेक्टिव से कि मांझा प्रवास किसकी पुस्तक है, तो मांझा प्रवास महाराष्ट्र के एक ब्राह्मण विष्णु भट्ट गोडसे की पुस्तक है, ठीक है, विष्णु भट्ट गोडसे की पुस्तक का नाम क्या है, मांझा प्रवास। नेक्स्ट जो क्वेश्चन दे रखा है विद्रोही क्या चाहते थे, तो यहाँ से क्वेश्चन ये बन सकता है कि विद्रोही जो चाहते थे उसको आजमगढ़ घोषणा पत्र में क्या डिमांड थी वो लिखा हुआ है। तो आजमगढ़ घोषणा पत्र कब आया था, तो 25 अगस्त अठारह सौ सत्तावन को विद्रोहियों द्वारा जारी किए गए घोषणा पत्र को आजमगढ़ घोषणा पत्र कहा गया। इसमें इन्होंने कहा कि जो ज़मींदार हैं उनसे ज़मीन नहीं छीनी जाएगी, जो व्यापारी उनको फ्री में मतलब आज़ादी से व्यापार करने दिया जाएगा, जो सैनिक हैं या फिर सरकारी नौकरी वाले उनको ऊंचा पद दिया जाएगा, धर्म की रक्षा करने को दिया जाएगा जो मौलवी या पंडित हैं, और बुनकरों को सरकारी सहायता प्रदान की जाएगी। ये सारी उनकी डिमांड रही थी।
कब आया था आजमगढ़ घोषणा पत्र? तो 25 अगस्त अठारह सौ सत्तावन को आया था। अब अंग्रेज़ों ने इसको कैसे दबाया? तो अंग्रेज़ों ने आ, सबसे पहले तो दिल्ली में जा कर के बहादुर शाह जफ़र को उनके बेटों के साथ गिरफ्तार किया। बेटों को तो उनके सामने गोली मार दी गई और जो बहादुर शाह जफ़र थे, बहादुर शाह द्वितीय, उनको रंगून भेज दिया गया। रंगून कहाँ पे है? अब वर्तमान में म्यांमार में, जिसको उस समय बर्मा बोला जाता था। और इनकी मृत्यु कब हो जाती है बहादुर शाह जफ़र की? अठारह सौ बासठ में इनकी मृत्यु हो जाती है। फिर लखनऊ में बेगम हजरत महल को गिरफ्तार करने जाते हैं तो ये नेपाल चली जाती हैं, नाना साहब भी नेपाल चले जाते हैं। और झांसी तो झांसी की रानी तो युद्ध में लड़ते हुए शहीद हो जाती हैं। तात्या टोपे भी धोखे से उनको पकड़वा दिया जाता है, उनको फांसी दे दी जाती है। कुंवर सिंह और अमर सिंह का हम जान ही चुके हैं कि इनकी भी मृत्यु हो जाती है। तो ये इस तरीके से विद्रोह को, विद्रोह का दमन कर दिया जाता है। विद्रोह के असफल होने के क्या कारण थे? तो एक तो उनके पास जो भारतीय विद्रोही थे उनके पास धन ही नहीं था उतना, उतने हथियार नहीं थे उतने ज़्यादा, और क्योंकि लोग पूरे सारे लोग सभी लोग सपोर्ट में नहीं थे। जैसे कि अगर हम देखें तो साउथ जो पश्चिम भारत है और दक्षिण भारत है वो अछूता रहा था इस विद्रोह से, तो पूरे भारत में फैला ही नहीं था, ये केवल नॉर्थ वाले पार्ट में ज़्यादा फैला था, जिसकी वजह से अंग्रेज को फिर से एक बार सत्ता स्थापित करने में मदद मिलती है। अब आ जाता है कि विद्रोह के बाद क्या हुआ। विद्रोह के बाद अभी तक जो ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथ में पूरी जिम्मेदारी थी, सत्ता थी, अब वो सीधे चली जाती है क्राउन के हाथ में, ब्रिटिश क्राउन के हाथ में। मतलब अब जो मेन राज कर रहे हैं वो ब्रिटिश क्राउन, जो सम्राट हैं या जो महारानी है वो राज करेंगी। इसी को बोला गया क्राउन रूल। अठारह सौ अट्ठावन में ब्रिटिश संसद ने कानून पास करते हुए भारत पर से ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन को समाप्त कर सीधे ब्रिटेन की सरकार को शासन दे दिया। ठीक है, अब यहाँ से मैं आपको क्वेश्चन बताती हूँ कि क्वेश्चन क्या आया हुआ है। कब किया? एक नवंबर, एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को घोषणा की गई। अब घोषणा कौन करेंगे? यहाँ तो विक्टोरिया आएंगी नहीं, तो कौन आया था यहाँ पे? कौन थे? कैनिंग थे, ठीक है, लॉर्ड कैनिंग। तो अब उनको वाइसरॉय बना दिया गया। अभी तक जो गवर्नर जनरल थे, तो अगर पूछा जाए पहला वाइसरॉय कौन था इंडिया का, तो लॉर्ड कैनिंग थे, जो कि पहले गवर्नर जनरल थे, लेकिन अब क्राउन रूल के बाद इनको वाइसरॉय बना दिया गया। इन्होंने घोषणा कहाँ से पढ़ी थी, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है कई सारे एग्जाम में। तो इन्होंने ये घोषणा पढ़ी थी इलाहाबाद में, ठीक है। एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को इन्होंने घोषणा पढ़ी कि ईस्ट इंडिया कंपनी से ये जिम्मेदारी ली जाती है और सीधे ब्रिटेन शासन के हाथ में ये जिम्मेदारी दी जाती है। और कहाँ पढ़ी थी? इलाहाबाद में पढ़ी थी। उसके साथ में कुछ चीज़ें की गई, जैसे भारतीय सैनिकों में जो अभी तक सैनिक की संख्या कम रहती थी तो वहाँ पे पांच भारतीय सैनिकों पे दो गोरे गोरे सैनिकों को लगाया गया, तो ये रेशियो रहा। अवध बिहार और मध्य भारत दक्षिण भारत से सिपाहियों की भर्ती की जगह, इस वाले इलाके से सिपाही बहुत थे ना, जैसे अवध से सिपाही बहुत ज़्यादा थे, तो उनकी जगह पे गोरखा, सिख और पठान को ज़्यादा भर्ती की गई, क्योंकि इन्होंने विद्रोह को दबाने में अंग्रेज़ों का साथ दिया था। तो ये कुछ कारण रहे थे। अब यहाँ से क्वेश्चन आंसर कर लेते हैं। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह कहाँ से शुरू हुआ था? तो कहाँ से शुरू हुआ था? मेरठ से शुरू हुआ था। मंगल मंगल पांडे किस छावनी से थे? तो मंगल पांडे बैरकपुर छावनी से थे। झांसी में विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो लक्ष्मीबाई ने किया था। कुंवर सिंह कहाँ के थे? तो कुंवर सिंह जगदीशपुर के जमींदार थे। वहाबी आंदोलन का नेतृत्व बिहार में किसने किया था? तो विलायत अली और इनायत अली ने किया था बिहार में।
अब निम्नलिखित के निम्नलिखित के जोड़े बनाए। जगदीशपुर, जगदीशपुर कहाँ से हैं? जगदीशपुर का हो जाएगा कुंवर सिंह। कानपुर, कानपुर से हो जाएंगे नाना साहब। दिल्ली से बहादुर शाह जफर, हजरत महल और मांझा प्रवास है विष्णु भट्ट गोडसे की। तो चैप्टर सेवन है ब्रिटिश शासन में शिक्षा। इससे वन लाइनर क्वेश्चन उठते हैं तो हम उनको कवर कर लेते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है कि सत्रह सौ इक्यासी में कलकत्ता में मदरसा और बनारस में संस्कृत कॉलेज की स्थापना की गई। तो इस टाइम पे सत्रह सौ इक्यासी में की गई थी, ठीक है, कलकत्ता में मदरसा की स्थापना अंग्रेजों के टाइम पे और बनारस में संस्कृत कॉलेज की स्थापना की गई थी। अब यहाँ पे एक्स्ट्रा पॉइंट आपको याद रखना है कि इस टाइम पे कौन थे गवर्नर जनरल, तो इस टाइम पे लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग थे, ठीक है, हेस्टिंग गवर्नर जनरल थे। और और ये जो संस्कृत कॉलेज है ना, इसकी स्थापना का श्रेय जोनाथन डंकन को जाता है, जोनाथन डंकन को जाता है। और ये किस टाइम की बात है? लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग के टाइम की बात है, 1781। अच्छा, इन दोनों संस्थाओं को क्यों स्थापित किया गया था? क्योंकि हिंदू और मुस्लिम से संबंधित जो प्रचलित उनके धर्म से संबंधित जो कानून है, परंपराएं हैं, उनको समझने के लिए, ताकि न्यायालय में ये एक अदालत में एक न्यायाधीश के लिए एक सपोर्ट हो जाए, इसलिए इनकी स्थापना की गई थी। अब उस समय अंग्रेजी शासन में कुछ अधिकारियों का ऐसा वर्ग भी था जो भारतीय साहित्य को जानते थे, जानना चाहते थे। अब जानना क्यों चाहते थे? क्यों उनका ये मानना था कि अगर हमको भारत पे राज करना है तो हमें इनकी साहित्य की, इनके जो वेद हैं, पुराण हैं, इनकी सहायता लेनी पड़ेगी। और इनमें से एक प्रमुख रहे थे विलियम जोन्स। विलियम जोन्स से रिलेटेड एक क्वेश्चन आता है। इन्होंने क्या किया था? फारसी और संस्कृत भाषा का ज्ञान किया था। इनके टाइम में बहुत सारे जो यहाँ के नाटक हैं या फिर जो ग्रंथ हैं, गीता, मनुस्मृति, पंचतंत्र, हितोपदेश पुस्तकों, इनका अनुवाद इन्हीं के साथ, इन्हीं के आश्रय में किया गया है। कालिदास की रचना अभिज्ञान शकुंतलम, इनका अनुवाद किया गया। इसीलिए इन्होंने फारसी और संस्कृत को सीखा भी था, क्योंकि भारतीय पुस्तकों को, क्योंकि फारसी जो मध्यकालीन पुस्तकें थी वो जनरली फारसी में थी, जो प्राचीन पुस्तकें थी वो संस्कृत में होती थी। अब इन्होंने कलकत्ता में आ, किसकी स्थापना की थी? सत्रह सौ चौरासी में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना की थी। तो जोन्स ने, विलियम जोन्स ने 1784 में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना की है। किसके द्वारा की गई है? विलियम जोन्स के द्वारा की गई है। और जो आ, ये है गीता, गीता के अनुवादकार जो रहे थे वो विलियम will, Wilkins रहे थे, ठीक है। गीता के अनुवादकार कौन रहे थे जिन्होंने ट्रांसलेट किया था? विलियम विल्किंस रहे थे। ये इनको, ये किसके आश्रय में थे? ऑब्वियसली विलियम जोन्स के आश्रय में रहे थे। अब विलियम जोन्स क्या करते थे कि समय समय पे कुछ पत्रिकाएं निकालते थे इस संस्था के द्वारा। ये जो एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल क्या करती थी, ये एक संस्था थी जो कि समय समय पे एक मैगजीन निकालती थी जिसमें प्राचीन भारतीय परंपराओं और उनकी अच्छाइयों की चर्चा की जाती थी। तो कहीं ना कहीं विलियम जोन्स जो ऐसे अंग्रेज रहे थे जो भारतीय भारतीयों के प्रति आदर और सम्मान का भाव रखते थे।
अब आ जाता है जो कि हम सीडीपी में जनरली पढ़ते ही हैं ये टॉपिक, तो अब आ जाता है 1813 का चार्टर्ड एक्ट। जब यहाँ पे बहुत सारी संख्या में अंग्रेज हो गए जो फेवर में हो गए कि हाँ भारतीयों को शिक्षा दी जानी चाहिए, क्योंकि अगर हमको उन पर राज करना है तो भारतीयों भारतीयों को भी शिक्षित किया जाना चाहिए, क्योंकि हम अकेले सीमित लोग हैं, इतनी बड़े देश पे कैसे राज करेंगे। तो 1813 में आता है चार्टर्ड एक्ट, जो कि भारतीय संसद द्वारा, ब्रिटिश संसद द्वारा पास किया जाता है, 1813 का चार्टर्ड एक्ट। इसमें क्या कहा गया, इसमें कहा गया कि ईस्ट इंडिया कंपनी या जो अंग्रेजी सरकार है वो भारत पे 1 लाख रुपए खर्च करेगी। किस पे? शिक्षा क्षेत्र पे। तो शिक्षा क्षेत्र पे 1 लाख रुपए खर्च करने की बात 1813 के चार्टर्ड एक्ट में की गई थी। लेकिन अब यहाँ पे एक क्वेश्चन मार्क क्वेश्चन आ जाते हैं, क्वेश्चन आ जाते हैं कि ये जो शिक्षा दी जाएगी ये कौन सी भाषा में दी जाएगी, कौन से साहित्य को समर्थन देना है, क्योंकि एक वर्ग कह रहा था कि इंडियन लैंग्वेज को सपोर्ट किया जाए या इंडियन लिटरेचर को सपोर्ट किया जाए, जबकि एक वर्ग कह रहा था कि वेस्टर्न को सपोर्ट किया जाए क्योंकि इंडियन निराधार है। तो यहाँ पे हो गई, यहाँ पे हो गया बहुत सारा कन्फ्यूज़न। अब इसके लिए बुला लिया जाता है मैकाले को, ठीक है, किसको बुला लिया जाता है? मैकाले को। मैकाले से कहा जाता है कि भाई आप बताओ कि क्या करना है। तो मैकाले यहाँ पे आ जाते हैं 1834 में और 1835 में अपनी रिपोर्ट सौंप देते हैं, जिनको मैकाले मिनट भी बोला जाता है, ठीक है। जो रिपोर्ट दी जाती है उसको मैकाले मिनट्स बोला जाता है। तो तो मैकाले जो थे वो कहीं ना कहीं मैकाले जो रहे थे वो पाश्चात्य साहित्य के समर्थक थे, यानी कि वेस्टर्न लैंग्वेज और वेस्टर्न कल्चर को वो चाहते थे कि उसमें पढ़ाई शिक्षा दी जाए, जबकि जेम्स मिल कहीं ये इंडियन के फेवर में थे। तो इस तरीके से बात चल रही थी। अब यहाँ से जो क्वेश्चन आता है मैकाले से, वो आपको याद रखना है कि मैकाले ने अपनी रिपोर्ट कब सौंपी थी, तो 1835 में सौंपी थी। इन्हीं के द्वारा निस्पंदन, अधोगामी निस्पंदन सिद्धांत किसने दिया था, या फिल्ट्रेशन थ्योरी जो कहते हैं, फिल्ट्रेशन थ्योरी किसके द्वारा दी गई है, वो मैकाले द्वारा दी गई थी। फिल्ट्रेशन थ्योरी ये कहती थी कि हमें एक ऐसे वर्ग की तलाश है, यानी कि हमें ऐसे वर्ग को शिक्षा देनी है जो कि क्या करे, अंग्रेज, जैसे ये अंग्रेज हैं और ये भारतीय हैं, इनके बीच में एक मीडियम का काम करें। ये जो देखने, ये जो बीच वाला वर्ग है, ये देखने में तो भारतीय हों, लेकिन सोच से वो अंग्रेज हों, यानी कि वेस्टर्न कल्चर को फॉलो करते हो। तो हमें बस उनको शिक्षा देनी है, ये मीडियम के रूप में छन छन के नीचे जो नीचे लेवल पे भारतीय हैं उन तक पहुंच ही जाएगी, तो छन छन के पहुंचेगी। इसीलिए सिद्धांत को बोला गया निस्पंदन थ्योरी या फिर फिल्ट्रेशन थ्योरी। किसने दी थी? मैकाले ने दी थी। एक क्वेश्चन और बताती हूँ, इस टाइम पे गवर्नर जनरल कौन थे, तो लॉर्ड विलियम बेंटिक थे। कौन थे? लॉर्ड विलियम बेंटिक थे। बेंटिक से रिलेटेड और पॉइंट कवर करते हैं। इन्हीं के टाइम पे सती प्रथा का अंत हुआ था, तो सती प्रथा का अंत किन के टाइम पे हुआ था? बेंटिक के टाइम पे हुआ था। किन के प्रयासों से हुआ था? राजा राम मोहन राय के प्रयासों से हुआ था। अब राजा राम मोहन राय की बात चल रही थी तो यहाँ पे उन्हीं का नाम आ जाता है कि ये भी, क्योंकि इन्होंने इंग्लैंड में शिक्षा प्राप्त की थी, इंग्लैंड में प्रचलित शिक्षा का ही भारत में प्रसार करने की वकालत भी की थी उन्होंने, कि जो वहाँ पे शिक्षा चल रही है वेस्टर्न शिक्षा, वो यहाँ पे भी दी जानी चाहिए। अब यहाँ से क्वेश्चन एक बनता है कि इनको राजा की उपाधि किसने दी थी, तो आप कमेंट करके बताएंगे कि इनको राजा की उपाधि किसने दी थी राजा राम मोहन राय को। नहीं आता होगा तो पूछेगा, मैं कमेंट रिप्लाई कर दूंगी।
अब मैकाले जो अपनी रिपोर्ट सौंपते हैं वो कब सौंपते हैं? 1835 में सौंपते हैं। अब इसमें क्या कहा गया? इसमें कहा गया कि जो शिक्षा का माध्यम है वो अंग्रेजी कर दिया जाए, मतलब क्योंकि इंग्लिश के फेवर में था, इन्होंने बहुत सारी हिंदी जो भारतीय साहित्य है उसको लेके बहुत सारी गलत गलत बातें भी कही थी कि जो भारतीय साहित्य है वो बुद्धिजीवी लोग नहीं फॉलो करते हैं, बुद्धिजीवी लोग अंग्रेजी साहित्य को फॉलो करते हैं। इस तरीके से कई सारी बातें कही थी। तो इसीलिए इन्होंने अंग्रेजी को फेवर किया था कि अंग्रेजी में, इंग्लिश मीडियम में भाषाओं को जो शिक्षा है वो इंग्लिश मीडियम में दी जानी चाहिए। और भारतीय भाषाओं को इन्होंने नकार दिया था, भारतीय जो इंडियन लैंग्वेज है उनको प्रोत्साहन नहीं दिया था। स्कूल स्तर पे जैसे शिक्षा दी जा रही है वैसे ही दी जाएगी, उनको उस पर छोड़ दिया गया था। उच्च स्तर पे इंग्लिश मीडियम कर दिया गया था। जो स्कूल की टेक्स्ट बुक है वो इंग्लिश में छपी जाएंगी, उनकी उनकी प्रिंटिंग इंग्लिश में होगी। ये सारी बातें इन्होंने की थी। अब आ जाता है अठारह सौ चौवन में वुड डिस्पैच। अठा वुड डिस्पैच कब आता है? अठारह सौ चौवन में आता है, क्योंकि यहाँ पे फिर आ, जो नेक्स्ट चार्टर्ड एक्ट आता है अठारह सौ तिरपन वाला, उसमें फिर कुछ बदलाव किए जाने थे। तो उसके बाद वुड डिस्पैच इनसे एक रिपोर्ट मांगी गई। तो वुड डिस्पैच में इन्होंने कहा कि ठीक है, भारतीय शिक्षा, भारतीय भाषाओं को अभी वो करना चाहिए, इंकरेज करना चाहिए, और लेकिन उच्च शिक्षा इंग्लिश मीडियम में ही दी जानी चाहिए। तो मतलब जो निम्न स्तर की शिक्षा है वो इंडियन लैंग्वेज में दी जाएगी, जबकि उच्च स्तर की शिक्षा जो है वो इंग्लिश मीडियम में दी जाएगी। ठीक, तो ये बात वुड डिस्पैच में की गई थी। वुड डिस्पैच का एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि इन्होंने अठारह सौ सत्तावन में इन्हीं के रिपोर्ट के अनुसार विश्वविद्यालय स्थापित किए गए हैं। तो विश्वविद्यालय किसके रिपोर्ट के आधार पर स्थापित किए गए थे? वुड डिस्पैच के आधार पर। अठारह सौ सत्तावन में तीन तीन विश्वविद्यालय कौन कौन से थे? कलकत्ता, मुंबई, मद्रास। ठीक है, कलकत्ता, मुंबई, मद्रास स्थापित किए गए हैं। कब? भारत के पहले तीन विश्वविद्यालय अठारह सौ सत्तावन में। ये जो मैंने बताया यही लिखा हुआ है कि प्राथमिक शिक्षा की भाषा भारतीय रही, लेकिन उच्च शिक्षा की भाषा अंग्रेजी बना दी गई। शिक्षा संबंधी सभी मामलों पर सरकार का सीधे सीधे नियंत्रण नियंत्रण कर दिया गया। जिला स्तर पर हाई स्कूल सरकारी प्रयासों से शुरू किए गए। निजी स्तर पर विद्यालयों की स्थापना करने की अनुमति दे दी गई। तो आज जो अभी आप स्वरूप देखते हैं शिक्षा का, वो वुड डिस्पैच की ही then है। इसीलिए वुड डिस्पैच को, ये जो वुड वुड्स का जो आया था रिपोर्ट 1854 वाला, इसी को आ, क्या बोला जाता है? शिक्षा का मैग्ना कार्टा भी बोला जाता है। तो क्वेश्चन बनता है कि शिक्षा का मैग्ना कार्टा किसको कहा जाता है या महाअधिकार पत्र किसको कहा जाता है? तो वुड डिस्पैच को कहा जाता है, जो कि अठारह सौ चौवन में आया था। नेक्स्ट पॉइंट है कि एडम्स रिपोर्ट, विलियम एडम्स से एक रिपोर्ट मांगी जाती है नाइन एटीन थर्टीज़ के के दशक में, यानी कि एटीन थर्टी से एटीन फोर्टीज़ के टाइम में ये रिपोर्ट देते हैं यहाँ की देसी स्कूलों के ऊपर। देसी स्कूल मतलब कि बंगाल और बिहार के क्षेत्र में एक लाख एक लाख से ज़्यादा पाठशालाएँ थी, जिसमें ए, हर छोटे छोटे केंद्र होते थे, बीस से ज़्यादा बच्चे ज़्यादा नहीं होते थे। ठीक है, तो लगभग बीस लाख बच्चे इन्हीं छोटी पाठशालाओं में पढ़ रहे थे। ये गुरु गुरु के द्वारा दी जाती थी या किसी स्थानीय समुदाय के द्वारा चलाई जाती थी। यहाँ छपी हुई किताबें नहीं होती थी, जैसे मतलब पाठशालाओं में होता है, नियमित नहीं चलती थी और ब्लैक बोर्ड नहीं होता था, ज़मीन पर बैठाना है, कोई चलाना इम्तिहान नहीं होता था, मौखिक रूप से शिक्षा दी जाती थी, जैसे वैदिक काल की रही थी, लगभग वही बात की जा रही है। और इन ये जो प्रणाली थी फ्लेक्सिबल थी, फ्लेक्सिबल थी, स्थानीय आवश्यकताओं के अनुरूप थी, यानी कि अगर फसलों की कटाई होती थी तो इन शिक्षाओं को बंद कर दिया जाता था, इन कक्षाओं को, और उसके बाद जब ये कटने के बाद अनाज तैयार हो जाता था तो फिर से शुरू कर दी जाती थी। तो इसके ऊपर इन्होंने जब रिपोर्ट दी तो उसके बाद होता क्या कि अठारह सौ चौवन के बाद इन पे भी काम किया गया। स्थानीय जो वो थी, स्थानीय पाठशालाएँ चल रही थी, इनको और सुधार करने के लिए अंग्रेजों ने क्या किया, पंडितों को सरकारी नौकरी पर रख दिया। बहुत सारे पंडितों को रख लिया जिनकी जिम्मेदारी थी ये जो चार पांच स्कूल हैं या जो पाठशालाएँ हैं इनका दौरा करना। और इन पाठशालाओं में जो नई व्यवस्था लागू की गई, सरकारी अनुदान दिए जाने लगे, जो फीस फीस थी पहले फिक्स नहीं थी अब फिक्स कर दी गई, और बैठने की व्यवस्था मतलब रेगुलरिटी जो ला दी गई इन पाठशालाओं में। अब होता क्या है कि यहाँ पे महात्मा गांधी जी एक बात कहते हैं कि अंग्रेजी शिक्षा में गुलाम बना बना दिया है, क्योंकि ये विरोध में थे। इनका कहने का मतलब था कि भारतीयों को शिक्षा, भारतीय भारतीयों को जो शिक्षा दी जाए वो उनकी भाषा में दी जाए, ना कि अंग्रेजी भाषा में दी जाए। पाश्चात्य जो शिक्षा है वो कहीं ना कहीं वो बेकार कर रही है, और क्योंकि पाश्चात्य जो शिक्षा है वो पढ़ने और लिखने पर ही जोर देती है, जबकि भारतीय शिक्षा में इनका महात्मा गांधी का एक मानना था कि पढ़ाई लिखाई तो इम्पोर्टेंट है, लेकिन साथ में आप जीविका भी चला सको ऐसी पढ़ाई आपको करनी चाहिए। व्यवहारिक शिक्षा, प्रैक्टिकल नॉलेज पे इन्होंने ज्ञान दिया, कौशल का विकास किया जाना चाहिए, इस पर इन्होंने फोकस किया था। अब महात्मा गांधी से एक पॉइंट मैं बता देती हूँ, वर्धा कॉन्फ्रेंस कब हुई थी? 1937 में हुई थी। बुनियादी शिक्षा की धारणा किसने दी थी? तो महात्मा गांधी द्वारा द्वारा दी गई थी, महात्मा गांधी जी द्वारा दी गई थी 1937 में। यहाँ पे सिर्फ एक थ्योरी दे रखी है तो वो हमको जनरली चीज़ें पता ही रहती है कि विरोध में है तो वही बातें यहाँ बताई जा रही हैं कि मनुष्य के मनुष्य के देह, मस्तिष्क और भावना की श्रेष्ठता को सामने लाया जा सके, शिक्षा का मतलब ये होता है। और वो अपनी वो कोई उपयोगी हस्तकौशल को सीख सके जिससे वो अपनी जीविका चला ले, तो ये उनका कहने का मतलब था कि शिक्षा ये है, ना कि सिर्फ पढ़ना लिखना। अब हम जानते हैं टैगोर का शांति निकेतन के बारे में। टैगोर ने इसकी शुरुआत कब की? 1901 में की। अब टैगोर किसके प्रवर्तक थे? टैगोर का मानना था कि बच्चों को जो शिक्षा दी जानी चाहिए वहाँ पे शिक्षक कल्पनाशील हो, क्रिएटिव हो, मतलब इमेज उनकी इमेजिनेशन अच्छी हो, बच्चों को समझते हों, बच्चों मतलब दम, बच्चे उनका दम ना घुटे वहाँ पे, उनको प्राकृतिक माहौल में उनकी कल्प रचनाशीलता जो अभी मतलब उनका ये मानना था कि पहले से वहाँ जो शिक्षा चल रही थी वो क्रिएटिव नहीं है, कल्पनाशील नहीं है, उसके स्वाभाविक गुणों को, बच्चों के स्वाभाविक गुणों को मार देती है। जबकि उन्होंने उनका ये मानना था कि बच्चों को जो शिक्षा दी जानी चाहिए वो सृजनात्मक शिक्षा दी जानी चाहिए और प्राकृतिक परिवेश में, तो नेचुरल इन्वायरमेंट में शिक्षा दिए जाने के लिए इन्होंने प्रोत्साहन दिया था। इसके लिए उन्होंने कोलकाता से 100 किलोमीटर दूर ग्रामीण परिवेश में अपना स्कूल खोलने का फैसला लिया था। तो शांति निकेतन की स्थापना कलकत्ता में हुई थी और ये इन्होंने किसके किसके प्रवर्तक रहे थे? ये प्राकृतिक परिवेश में शिक्षा दी जानी चाहिए, सृजनात्मक शिक्षा दी जानी चाहिए। और जैसे गांधी जी पाश्चात्य शिक्षा मतलब वेस्टर्न सभ्यता के विरोधी रहे थे, लेकिन इन जो टैगोर थे ये इन दोनों का मिश्रण चाहते थे, मतलब कि ये वेस्टर्न के भी कुछ अच्छे गुण चाहते थे, सेम टाइम पे इंडियन के भी अच्छे गुण चाहते थे। और इसीलिए इन्होंने शांति निकेतन में क्या किया था, कला, संगीत, नृत्य के साथ साथ विज्ञान और प्रौद्योगिकी की भी शिक्षा पे जोर दिया था।
अब बिहार से संबंधित कुछ पॉइंट जान लेते हैं। जैसे पहले जो शिक्षा व्यवस्था थी वो क्योंकि बंगाल का ही हिस्सा था बिहार, ठीक है, तो 1911 तक तो वही वही जो बंगाल में चेंजेस हो रहे थे तो बिहार में भी हो रहे थे। जब बिहार अलग हो जाता है तो 1935 की जब नीति आती है, 1935 की वही मैकाले वाली आती है, तब 1935 में सबसे पहले पटना में पटना कॉलेजिएट हाई स्कूल स्थापित किया गया। अभी कॉलेज नहीं स्थापित हो रहा, अभी हाई स्कूल स्थापित हुआ है, ठीक है। 1835 में पहला स्कूल स्थापित हुआ, यह बिहार का प्रथम आधुनिक स्कूल था, ठीक है। उसके बाद 1836 में आरा में हुआ है, फिर सैंतीस में भागलपुर में हुआ है, उनतालीस में छपरा में हुआ है, पैंतालीस में गया में हुआ है, गया और मुजफ्फरपुर में हुआ है। ऐसे करके स्थापना हुई है। आप चाहें तो इसको एक बार लिख भी सकते हैं, वरना मेन तो पहला वाला आपको याद रखना है। इन सभी को जिला स्कूल के नाम से जाना गया, डिस्ट्रिक्ट स्कूल के नाम से जाना गया। अब क्योंकि जमींदारों को भी, जमींदार या व्यापारी भी सरकारी अनुमति से आधुनिक स्कूल स्थापित कर सकते थे, तो उसी में गया में टिकारी में वहाँ के जमींदार द्वारा टिकारी राज स्कूल या दरभंगा में वहाँ के राजा द्वारा दरभंगा राज स्कूल, मतलब टिकारी में टिकारी राज स्कूल स्थापित किया गया, दरभंगा में दरभंगा राज स्कूल स्थापित किया गया तथा पटना में में ही कुल्हड़िया के जमींदार द्वारा बिहार नेशनल हाई स्कूल स्थापित किया गया, जो बाद में बिहार नेशनल कॉलेज बना, प्रमुख है, ठीक है। तो ये तीन प्रमुख रहे थे, मतलब एक टिकारी वाला, एक दरभंगा वाला, एक बिहार नेशनल हाई स्कूल जो कि कुल्हड़िया के जमींदार द्वारा किया गया था, जो आगे चल करके बिहार नेशनल कॉलेज के नाम से जाना जाएगा। नाइन एटीन थर्टी एटीन पहले हमने बात की 1835 से, 1835, 1836, 37, 39, 45। अब आ जाते हैं 1867 की बात। 1867 में अठारह सौ सड़सठ में पटना स्थित बांकीपुर बालिका विद्यालय, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि पहला लड़कियों का प्रथम स्कूल जो खुला था अंग्रेजों के टाइम में अठारह सौ सड़सठ में, वो पटना में पटना में बांकीपुर बालिका विद्यालय था, ठीक। सड़सठ में पटना में बांकीपुर बालिका विद्यालय था, जो बालिकाओं का, लड़कियों का प्रथम स्कूल था। या अठारह सौ अड़सठ में भागलपुर में स्थित मोक्षदा बालिका विद्यालय या अठारह सौ चौरासी में मुजफ्फरपुर में मुखर्जी सेमिनरी प्रमुख हैं। ये बालिकाओं से संबंधित रहे थे, जो कि कहाँ कहाँ, पहले तो बांकीपुर वाला रहा था, फिर अड़सठ में भागलपुर में एंड चौरासी में मुजफ्फरपुर में, ठीक है। तो मुस्लिम समुदाय के, मुस्लिम समुदाय के सर सैयद अहमद से प्रेरित होकर के पटना में किसने खोला था स्कूल? मौलवी मोहम्मद हसन ने Mohammad Mohammedan Anglo Arabic school की स्थापना अठारह सौ चौरासी में की गई। तो मुस्लिम समुदाय के अठारह सौ चौरासी में मोहम्मडन एंग्लो अरेबिक स्कूल की स्थापना, ये भी आधुनिक शिक्षा को बढ़ावा देता था। ये सारे स्कूल आधुनिक शिक्षा को बढ़ावा देंगे, ठीक है। इसकी स्थापना किसने की है? मौलवी मोहम्मद हसन ने की है। हसन ने की है, याद रखेंगे। किससे प्रेरित होकर के? सर सैयद अहमद से प्रेरित होकर के। उसके बाद कुछ और अंग्रेजी व्यक्तिगत प्रयास से शुरू किए गए थे, जैसे 1880 में दरभंगा में नॉर्थ ब्रुक हाई स्कूल शुरू किया गया था, जिसे आज का जिला स्कूल कहा गया, और 1901 में समस्ती का वॉटसन हाई स्कूल इसी श्रेणी में आएगा। तो नॉर्थ ब्रुक और वॉटसन शुरू किए गए थे, इन स्कूलों को शुरू किया गया। अब आती है कॉलेज की बात। तो पहला जो कॉलेज बनाया गया वो था सबसे पुराना, बिहार का सबसे पुराना जो कॉलेज खोला गया वो अठारह सौ तिरसठ में पटना में खोला गया था, पटना कॉलेज खोला गया था।
उसके बाद तेज नारायण जुब-, जुबली आए, तो ये चाहे तो जो एक्स्ट्रा दे रखे हैं उनको आप मिस भी कर सकते हो, लेकिन चाहे तो आप याद भी कर सकते हो, क्योंकि इतना डिटेल मुझे नहीं लगता पूछेगा। 1878 में तेज नारायण जुबली कॉलेज भागलपुर, 1889 में बिहार नेशनल कॉलेज, 1898 में डायमंड जुबली कॉलेज मुंगेर, ये सारे स्थापित किए गए थे। ईसाई धर्म प्रचारकों ने ईसाई जो, अ, मिशनरी थे उनके द्वारा सेंट जोसेफ कॉन्वेंट स्कूल 1853 में और सेंट माइकल स्कूल 1854 में स्थापित किए गए। अब हम जानते हैं लंगट सिंह कॉलेज के बारे में। यह बिहार के पांचवें और उत्तर बिहार के प्रथम, अब उत्तर बिहार के प्रथम कॉलेज की बात की जा रही है, अगर पूरे बिहार के प्रथम कॉलेज की बात करें तो वो तो खुला था 1863 में, अ, पटना में खुला था, ठीक है। तो ये 1863 में प्रथम कॉलेज खुला है। लेकिन अगर उत्तर बिहार के प्रथम कॉलेज की बात करें, नॉर्थ बिहार के, तो वो था 1899 में खुला है, और जो कि लंगट सिंह कॉलेज था। अब लंगट सिंह इसका नाम क्यों पड़ा वो भी हम जानेंगे। अब इसकी स्थापना कब होती है, तो कॉलेज की स्थापना हुई है मुजफ्फरपुर शहर में आयोजित भूमिहार ब्राह्मण सम्मेलन में पारित प्रस्तावों के बाद इसकी स्थापना की जाती है। तो मुजफ्फरपुर शहर में आयोजित होता है भूमिहार ब्राह्मण सम्मेलन, जिसके प्रस्तावों के बाद इसकी स्थापना की जाती है। इसमें लंगट सिंह का बहुत योगदान होता है कि अपनी जीवन की कमाई उसको दान दे देते हैं इस, अ, इस कॉलेज को। पहले ये इंटर तक ही होता है, लेकिन 1900 में यह बीए तक मान्यता प्राप्त करवा दी जाती है। और इसमें 5 विषय गणित, संस्कृत, अंग्रेजी, अरबी, फारसी की पढ़ाई शुरू हुई। और इसमें राजेंद्र प्रसाद, इसकी मुख्य बात ये रही कि इसमें राजेंद्र प्रसाद, जो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हमारे प्रथम प्रेसिडेंट रहे थे, उनके द्वारा इतिहास विषय के अध्यापक के रूप में अपना योगदान दिया गया। 1915 में अंग्रेजी सरकार इस पूरा अधिकार कर लेता है और 1950 में इसका नाम लंगट सिंह के द्वारा कॉलेज को दिए गए योगदान के नाम पर इनके नाम पर कर दिया जाता है। क्वेश्चन आंसर कर लेते हैं। विलियम जोन्स भारतीय इतिहास और इनको क्यों अच्छा जरूरी मानते थे? क्योंकि भारत में बेहतर अंग्रेजी शासन स्थापित कर सके, मतलब अच्छा जरूर कहते थे लेकिन उनको शासन ही करना था यहाँ पे। आधुनिक शिक्षा की भाषा किसको बनाया गया? आधुनिक शिक्षा की भाषा अंग्रेजी को बनाया गया था। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना विलियम जोन्स ने की थी। औपनिवेशिक शिक्षा में भारतीयों के मस्तिष्क में हीनता का बोध पैदा किया, गांधी जी ने ऐसा क्यों कहा था? तो गांधी जी ने ऐसा क्यों कहा था? तो गांधी जी ने कहा था भारतीयों द्वारा पश्चिमी सभ्यता को श्रेष्ठ मानने के कारण, क्योंकि भारतीय कहीं ना कहीं उनसे प्रभावित हो गए थे। मैच द फॉलोइंग करते हैं। विलियम जोन्स ने क्या किया था? विलियम जोन्स यहाँ के प्राचीन संस्कृति का सम्मान करते थे। रविन्द्रनाथ टैगोर प्राकृतिक परिवेश में शिक्षा को बढ़ावा देते थे। मैकाले क्या थे? अंग्रेजी शिक्षा के समर्थक थे। महात्मा गांधी अंग्रेजी शिक्षा के विरोध में थे। पाठशालाएं गुरु के द्वारा दी जाती थी। चैप्टर 8 है जाति व्यवस्था की चुनौतियाँ। यहाँ पे कुछ आंदोलनों के आंदोलन जो चले थे जाति व्यवस्था के खिलाफ, उनके बारे में हम जानेंगे और कौन उनके प्रवर्तक रहे थे उनके बारे में। सबसे पहले तो पॉइंट यहाँ पे बताया गया है कि ब्राह्मण जो थे वो समाज का वह वर्ग था जिसने एक एकाधिकार स्थापित कर लिया था, मतलब सत्ता इन्हीं की है, ये भेदभाव करेंगे, छुआछूत के ये सब चीज़ें वहाँ उस टाइम तक बहुत बढ़ने लगी थी। अंत्यज किसे कहा गया? अंत्यज वो थे जो सभ्य समाज की परिधि से बाहर रखा गया था, जिनको मतलब जो निम्न जाति के थे और जिनको सभ्य समाज की परिधि से बाहर रखा गया था।
तो सबसे पहले जो हम पढ़ेंगे जिनके बारे में वो है महात्मा ज्योतिराव फूले। यहाँ से क्वेश्चन बना है प्रीवियस ईयर में, तो इनसे रिलेटेड जो क्वेश्चन बने हैं, अदरवाइज यहाँ पूरी थ्योरी दे रखी हुई है कि ये जाति व्यवस्था के खिलाफ थे, अछूत वर्ग के खिलाफ जो मानवीय व्यवहार किया जा रहा था, ये इसके ये प्रबल विरोधी रहे थे। ये कौन से क्षेत्र से थे? महाराष्ट्र वाले क्षेत्र से रहे थे। इन्होंने क्या किया, इन्होंने मराठी भाषा का प्रयोग किया था और इसके द्वारा आर्य वैदिक परंपरा का विरोध करते हुए दीन बंधु नामक मराठी पत्रिका निकाली थी। तो दीन बंधु मराठी पत्रिका किसकी थी? ये थी ज्योतिराव फूले की थी, महात्मा ज्योतिराव फूले की। अच्छा, यहाँ से एक पॉइंट और क्लियर कर देते हैं। नील दर्पण जो पत्रिका है, नील दर्पण जो पुस्तक थे वो किसकी थी? तो नील दर्पण पुस्तक दीन बंधु की थी, दीन बंधु मित्र थे उनकी थी। लेकिन दीन बंधु पत्रिका ही किसने निकाली है? तो ये निकाली थी ज्योतिराव फूले ने निकाली थी। अठारह सौ तिहत्तर में इन्होंने गुलामी नाम की पुस्तक लिखी थी। गुलामी या गुलामगिरी, गुलामगिरी लिखा हुआ मिलेगा तो टिक करेंगे। गुलामगिरी पुस्तक किसकी है? ज्योतिराव फूले की। अठारह सौ तिहत्तर में इन्होंने ये पुस्तक प्रकाशित की, जिसमें इन्होंने फूले ने शूद्रों की दासता के, जो शूद्र हैं उनको दास बनाया जा रहा है उसके कारण की व्याख्या की थी और इसकी तुलना इन्होंने अमेरिका के निग्रो जो काले गुलाम थे उनसे की थी, क्योंकि उन्होंने संघर्ष करके अपनी दासता को, मतलब वो दासता से मुक्त हुए थे। उसी तरह इन्होंने तुलना करते हुए कहा था कि अगर शूद्र चाहें तो वो भी अपनी दासता से मुक्त हो सकते हैं। तो ओवरऑल ये प्रबल विरोधी रहे थे जो ब्राह्मण वर्ग हैं उनके और जो छुआछूत या इन सब का काम करते हैं उनके। अब यहाँ से अगला क्वेश्चन जो बनता है, ये मैंने बता ही दिया कि गुलामी या गुलामगिरी पुस्तक में क्या कहा गया था। द, इस पुस्तक के छपने के लगभग दस वर्ष पहले अमेरिकी गृह युद्ध हुआ था, जिसके फलस्वरूप अमेरिका में दास प्रथा खत्म हो चुकी थी, इसीलिए इन्होंने और कंपैरिजन किया था। यहाँ पे इन्होंने सत्यशोधक समाज की स्थापना की। कई बार क्वेश्चन पूछा गया है bpsc द्वारा कि सत्यशोधक समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई? ज्योतिराव फुले के द्वारा की गई। कब की गई? अठारह सौ तिहत्तर में की गई। ठीक है, अठारह सौ तिहत्तर में की गई। ने जातीय समानता के समर्थन में ये संगठन क्या करता था, जो जातीय जातीय समानता है उसके संगठन में समर्थन में मुहिम चलाई थी। इसने इन्होंने महाराष्ट्र में निम्न जाति को एक एक सामूहिक पहचान दिलाई थी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ से बनेगा कि काश्तकार की चाबुक किसकी रचना है? तो ज्योतिराव फूले की रचना है। इसमें उन्होंने किसकी आलोचना की है? तो उच्च जाति के जो नेता हैं, जो उपनिवेशवाद के विरोध में थे, राष्ट्रवाद की विरोधी राष्ट्रवाद की बात करते थे, उनकी आलोचना की थी। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ से बनता है कि राजनीति में किसान को एक वर्ग की तरह प्रवेश कराने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? ज्योतिराव फूले थे। तो राजनीति में किसान को जो एंट्री दिलवाई है वो इन्होंने ही दिलवाई थी। अब हम जानेंगे वीर सैलिंगम के बारे में। तो वीर सैलिंगम जो रहे थे, ये दक्षिण भारत में इनका योगदान रहा था। दक्षिण भारत में समाज सामाजिक आंदोलन, जो सामाजिक धार्मिक आंदोलन रहा था, उसमें इनका आंदोलन, इसमें इनका योगदान रहा था। इनका पूरा नाम क्या था? कुंडुकरी वीर सैलिंगम था। कुंडुकरी वीर सैलिंगम।
वीरेशलिंगम निम्न निर्धन परिवार से आते थे, निर्धन परिवार से ताल्लुक़ रखा था इन्होंने, और इन्होंने तेलुगु भाषा में अनेक लेख लिखे थे, इसीलिए इनको तेलुगु, आधुनिक तेलुगु गद्य साहित्य का जनक कहा जाता है। तो आधुनिक तेलुगु गद्य साहित्य का जनक किसे कहा गया? तो वीरेशलिंगम को कहा गया। इन्होंने महिलाओं के लिए भी काम किया, मतलब जाति प्रथा के खिलाफ तो किया ही किया, उसके अलावा महिलाओं के लिए विधवा पुनर्विवाह, नारी शिक्षा, महिला मुक्ति, इनके लिए भी आवाज़ उठाई थी। तो दक्षिण भारत में कौन कौन से कौन कौन से जगह पे प्रभावित हुआ था? तो तमिलनाडु की गुंडूर जाति के संगठन द्वारा, कोंगू बेलवा संगम, मैसूर के वोकालिंगा लिंगायत संगठन द्वारा और केरल के इरावा जाति के एस एन डी पी योगम आदि पर इसका प्रभाव पड़ा था। नेक्स्ट नारायण गुरु जो थे, नारायण गुरु ये केरल के एझावा निम्न जाति के थे और नानू आसन इनका नाम था, जो कि बाद में श्री नारायण गुरु के नाम से जाने गए हैं। ठीक है, इन्होंने भी राष्ट्रीय एकता की बात कही थी कि भेदभाव को ख़त्म किया जाना चाहिए और लोगों के बीच में एकता होनी चाहिए। इसके लिए 1902 में श्री नारायण धर्म परिपालन योगम की स्थापना की गई। तो 1902 में श्री नारायण धर्म परिपालन की स्थापना की गई और ये इसके दो मेन उद्देश्य थे, छुआछूत का विरोध करना, दूसरा जो पूजा विवाह या मृतक के अंतिम संस्कार है इनका जो इतना बवाल कर दिया गया बढ़ा चढ़ा के, उस विधि को सरल बना लेना, ये इनका मेन उद्देश्य रहा था। अब 1920 में इसका, फिर इसके बाद इस संगठन ने दक्षिण भारत में मंदिर में प्रवेश जो निम्न जाति को नहीं दिया जाता था उनको भी प्रारंभ कराया। 1920 के दशक में माधवन के नेतृत्व में, 1920 तक आते आते जब माधवन के नेतृत्व में गांधी जी के राष्ट्रवाद से प्रभावित हुआ था, मतलब जो नेशनल मूवमेंट है उसमें भी इन्होंने योगदान दिया था। मद्रास बोर्ड ऑफ रेवेन्यू 1818 द्वारा एक रिपोर्ट, एक सर्वे हुआ था जिसमें ये प्राप्त, जिसमें ये पता चला था कि निचली जाति के समूहों से आए जो खेतीहर मजदूर हैं लगभग गुलामी की स्थिति में ठेल दिए गए, मतलब गुलामी में ही वो रहे हैं खेतीहर मजदूर। ये कौन सी रिपोर्ट में आया था? मद्रास बोर्ड ऑफ रेवेन्यू 1818 की रिपोर्ट में ये आया हुआ था। नेक्स्ट है यहाँ से क्वेश्चन ई वी रामास्वामी नायकर, जिनको पेरियार के नाम से भी जाना जाता था, ये आत्मसम्मान, इन्होंने किसकी शुरुआत की थी? आत्मसम्मान आंदोलन की शुरुआत की थी। तो ये क्वेश्चन तो यहीं से बन सकता है कि आत्मसम्मान आंदोलन की शुरुआत किसने की थी, तो नायकर ने की थी या पेरियार जिनको बोला जाता था। ये जाति व्यवस्था के आलोचक थे, ये खुद संन्यासी थे, लेकिन इन्होंने जो हिंदू वेद पुराण है इसके कट्टर आलोचक रहे थे। भगवत गीता, रामायण, मनु द्वारा रचित संहिता के विरोधी रहे थे, क्योंकि इनका मानना था कि ब्राह्मणों ने निचली जातियों पर अपनी सत्ता स्थापित करने के लिए इन पुस्तकों का सहारा लिया है। अब 1924 में क्या होता है, 1924 में ये कांग्रेस से भी अलग हो जाते हैं, क्योंकि कांग्रेस की एक अधिवेशन में जब एक भोज में निम्न जाति को अलग बैठाया जाता है, जिससे ये बहुत प्रभावित होते हैं और कांग्रेस दल से अलग हो जाते हैं। हालांकि असहयोग आंदोलन जो कि 1920 में हुआ है, 1920 में स्टार्ट हुआ था, उसमें इन्होंने अपना योगदान दिया था।
1925 में स्वाभिमान आंदोलन, जो जो स्वाभिमान आंदोलन है, आत्मसम्मान आंदोलन है, इसकी शुरुआत इन्होंने की थी। 1925 में की याद रखना है। और उसके अलावा इन्होंने इनकी पुस्तक का क्या नाम था, एक लेख था, आलेख था, कुडी अरसू नामक अपने आलेख में पेरियार ने लिखा था कि आत्मसम्मान आंदोलन का सही मार्ग है। तो आत्मसम्मान, ये किसको आत्मसम्मान दिलाना चाहते थे, तो गैर ब्राह्मण जाति के लोग थे, उनको जागरूक कराना चाहते थे। अब इन इनको नेतृत्व सौंपा गया था। देखिए तमिलनाडु क्षेत्र, ये साउथ वाले पार्ट में रहे थे ये भी, तो तमिलनाडु के लगभग समस्त क्षेत्र में इनके नेतृत्व को स्वीकार किया गया। उन्नीस सौ सैंतीस में जस्टिस पार्टी का नेतृत्व इनको सौंपा गया। तो जस्टिस पार्टी का, का नेतृत्व कब सौंपा गया? उन्नीस सौ सैंतीस में सौंपा गया। और इनकी शादी फिर, और हाँ एक और बात, जस्टिस पार्टी का नेतृत्व सौंपा गया जो बाद में आ, किस नाम से जानी गई, द्रविड़ कषगम के नाम से जानी गई। तो जस्टिस पार्टी को किस नाम से जाना गया, द्रविड़ कषगम के नाम से जाना गया। पेरियार, फिर पेरियार क्या करते हैं, मनिया माई से विवाह कर लेते हैं, जिससे एक विवाह विवाद उत्पन्न होता है। और उसके बाद इनको ये जो कशगम है, ये जो पार्टी है, इससे 1949 में स्वयं को अलग कर लिया, याद रखना। अब मेन आ जाते हैं, अब इसके बारे में हम दो लोगों के बारे में जानेंगे इस चैप्टर में, एक महात्मा गांधी, एक भीमराव अंबेडकर, जो जहाँ से क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। अब वैसे तो गांधी जी से बहुत सारे पॉइंट बनते हैं, लेकिन हम इस बुक में जितना लिखा हो उतना कवर करेंगे। डिटेल में आपको रेफरेंस से पढ़ना है या फिर जिससे रिलेटेड जो क्वेश्चन होंगे मैं आगे वीडियोस में लाऊंगी। 1919 में पहला अखिल भारतीय डिप्रेस क्लास सम्मेलन हुआ था, जिसमें कांग्रेस के द्वारा गांधी जी के सुझाव पे छुआछूत के विरुद्ध घोषणा पत्र जारी किया गया था। तो छुआछूत के विरुद्ध घोषणा पत्र कब जारी किया गया है? उन्नीस सौ उन्नीस में पहला अखिल भारतीय डिप्रेस्ड क्लास सम्मेलन होता है उसमें। अब ये भी जो इन्होंने दलितों को हरिजन कहा था, ठीक है, हरिजन कहा था। अब छुआछूत के छुआछूत के खिलाफ ये भी थे। 1932 में इन्होंने हरिजन सेवक संघ की स्थापना की है। तो 1932 में गांधी जी द्वारा हरिजन सेवक संघ की स्थापना की गई, जो उन्हें चिकित्सा और तकनीक संबंधी जानकारी सुविधा पहुंचा सके। 1933 में हरिजन नामक पत्रिका जो प्रकाशित की गई थी, पत्रिका निकाली गई थी, वो किनके द्वारा निकाली गई थी? गांधी जी द्वारा निकाली गई थी, जिसमें उन्होंने हरिजन को मंदिर में प्रवेश या जो पानी पीने से उनको रोका जाता है, जलाशयों से, शिक्षण संस्थानों में प्रवेश, इन सब के ऊपर उन्होंने समर्थन किया था, ठीक है। और और यहाँ पे अब आती है द्वितीय गोलमेज सम्मेलन। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन कब होता है? 1931 में होता है। 1931 में सेकेंड गोलमेज सम्मेलन होता है, जिसमें जब दलितों के लिए पृथक निर्वाचन की व्यवस्था हुई, जो कि भीमराव अंबेडकर जी के कहने पे हुई थी, तब ये गांधी जी बहुत दुखी हुए थे और ये अपना अनशन पे बैठ गए थे। अब इस इसके बाद गांधी जी और अंबेडकर के बीच में एक समझौता होता है, जिसको बोला जाता है पूना समझौता या पूना समझौता बोला बोला जाता है। ये कब हुआ है? छब्बीस सितंबर 1932 को हुआ था। तो पूना समझौता किस लिए हुआ था? जो आमरण अनशन पे बैठे थे वो, और उनका कहना था कि उनको अलग क्यों किया जाए, वो हमारा हिस्सा है, मतलब जो हरिजन है वो हमारा हिस्सा है, उनको अलग क्यों किया जाए, जबकि उनके साथ इतना गलत हुआ था कि अंबेडकर ने कहा था कि नहीं, हमको अलग अलग निर्वाचन व्यवस्था चाहिए। इसीलिए फाइनली फिर बाद में क्या किया गया था, जो दलित हैं उनको एक उनके लिए सीट रिजर्व कर दी गई थी इस समझौते के बाद। तो यहाँ से होता है इनसे रिलेटेड सारे पॉइंट। अब आपको गांधी जी से रिलेटेड एक क्वेश्चन का आंसर देना है कि गांधी जी ने कौन से कांग्रेस सेशन में, कौन से कांग्रेस अधिवेशन में अध्यक्षता की थी और वो एक ही मात्र की है और उस एक का नाम बताना है आपको। अब बाबा अंबेडकर से संबंधित जो क्वेश्चन रहे थे, क्योंकि ये खुद दलित वर्ग से थे तो इन्होंने खुद ही काफ़ी सारी भेदभाव का सामना किया था। 1920 में, 20 के दशक में इन्होंने बहुत सारे आंदोलन, मतलब कई सारे आंदोलन का के प्रवर्तक रहे थे, जिनमें से हितकारिणी सभा, ये क्वेश्चन बनता है, बहिष्कृत हितकारिणी सभा की स्थापना आ, किसके द्वारा की गई? 1924 में की गई, अब भीमराव अंबेडकर द्वारा की गई। 1927 में महादलित सत्याग्रह आरंभ किया गया, महादलित सत्याग्रह आरंभ किया गया। गोलमेज सम्मेलन जो हुआ था 1931 में, मतलब तीस इकतीस, लेकिन 1931 याद रखिएगा, उसमें इन्होंने जब अलग अलग से निर्वाचन की व्यवस्था की मांग की तब पूरा समझौता हो जाता है, जिसके बारे में अभी हम चर्चा कर चुके हैं। 1942 में इन्होंने अनुसूचित जाति संघ की स्थापना की। तो अनुसूचित जाति संघ की स्थापना कब की गई? 1942 में की गई। किसके द्वारा की गई? भीमराव अंबेडकर जी के द्वारा की गई। 1950 में ये बौद्ध धर्म को अपना लेते हैं, क्योंकि हिंदू धर्म में कई सारी कुरीतियों के चलते ये फाइनली बौद्ध धर्म को अपना लेते हैं। अब यहाँ पे जो बहिष्कृत हितकारिणी सभा की स्थापना 1924 में की गई थी, इसके तहत उन्होंने दलित मुक्ति आंदोलन का बिगुल बजाया था। ये मनुस्मृति का उन्होंने विरोध किया था कि मनुस्मृति में जो जातियों को वर्गीकृत किया गया था, श्रेणीगत भागों में बांटा गया था समाज को, जिसके ये विरोधी रहे थे। ठीक है, अब यहाँ से जितने क्वेश्चन बनते थे वो हो गए। इसके अलावा इनके बारे में आपको एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखना है कि एक तो कॉन्स्टिट्यूशन के तो फादर बोले जाते हैं, ठीक है, मॉडर्न मनु के नाम से इनको जाना जाता है, ड्राफ्ट कमेटी के हेड रहे थे, तो ये कॉन्स्टिट्यूशन में पॉलिटी में हम लोग पढ़ेंगे। अब फूले क्वेश्चन आंसर कर लेते हैं कि फूले के द्वारा किस संगठन की स्थापना की गई, तो फूले के द्वारा सत्यशोधक समाज की स्थापना की गई अठारह सौ तिहत्तर में, 1873 में इसकी स्थापना की गई। गैर बराबरी विरोधी आंदोलन को केरल में किसके द्वारा प्रारंभ किया गया था? केरल में नारायण गुरु के द्वारा प्रारंभ किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गैर बराबरी विरोधी आंदोलन को केरल में किसके द्वारा शुरू किया गया था? नारायण गुरु के द्वारा शुरू किया गया था। पेरियार के द्वारा कौन सा आंदोलन प्रारंभ किया गया? तो पेरियार के द्वारा आत्मसम्मान आंदोलन शुरुआत की गई 1925 में। हरिजन सेवा संघ की स्थापना कब की है? हरिजन सेवा संघ की स्थापना इन्होंने की है 1932 में। 1933 में हरिजन पत्रिका निकाली थी। बा, बाबा भीमराव अंबेडकर के द्वारा हितकारिणी सभा की स्थापना 1924 में की।
तो नेक्स्ट चैप्टर है चैप्टर नाइन, महिलाओं की स्थिति में सुधार। यहाँ पे महिलाओं के प्रति जो सती प्रथा, पर्दा प्रथा या फिर बाल विवाह चल रहा था, उनको शिक्षा नहीं दी जा रही थी। इसके ऊपर जो शिक्षित वर्ग थे उन्होंने चुनौतियाँ दी। उसके बाद उन्होंने कई सारी पत्रिकाएँ निकाली या फिर कई सारे आंदोलन चलाए। जो पहले शिक्षा, उस टाइम तक शिक्षा जो दी जाती थी वो उच्च वर्ग की महिलाओं को शिक्षा दी जाती थी, लेकिन उन्हें भी रोजगार करने का अवसर नहीं दिया जाता था। और जो जब निम्न वर्ग की महिलाएँ होती थी उनको तो वंचित ही रखा जाता था। अब इसी बीच में जो ज्योति ज्योतिराव फूले की पत्नी है सावित्री बाई फूले, उनका बहुत बड़ा योगदान रहा, क्योंकि उन्होंने बहुजन समाज की स्थापना की थी और उन्होंने महिला जो समानता के ऊपर प्रश्न उठाया था कि उनको क्यों नहीं दी जा रही है। यहाँ से रिलेटेड और पॉइंट आपको ये याद रखना है कि जो जो सावित्री बाई फूले हैं ये भारत की पहली महिला अध्यापिका रही थी।
इन्होंने 1848 में भिंडेवाड़ा नामक भारत का प्रथम बालिका विद्यालय स्थापित किया था सावित्रीबाई फूले द्वारा, ठीक है। अब सती प्रथा पे जो विवाद हुआ तो सती प्रथा में क्या होता था कि अगर पति की मृत्यु हो जाती थी तो पत्नी को जिंदा जला दिया जाता था। अब इस चीज़ को ख़त्म कब किया गया? सती प्रथा के कुछ विरोधी रहे थे, कुछ समर्थक रहे थे। विरोधी पढ़े लिखे लोग रहे थे, समर्थक रूढ़िवादी सोच वाले रहे थे। समर्थक में जैसे कि जो विरोधी में इनका ये कहना था कि महिलाओं को भी पढ़ने का, जिंदा रहने का हक है, उन्हें भी अपनी ज़िंदगी जीने का हक है। जबकि समर्थकों का ये कहना था कि वो इतनी कमज़ोर होती हैं कि वो अकेले ज़िंदगी जी ही नहीं सकती, इसीलिए उनको मार देना चाहिए। अब इसी बीच में सती प्रथा का अंत होता है। अरे इसी बीच में सती प्रथा का अंत होता है कब? अठारह सौ उनतीस में। क्वेश्चन पूछा जाता है सती प्रथा का अंत कब हुआ? अठारह सौ उनतीस में हुआ। किसके प्रयासों से हुआ? राजा राम मोहन राय के प्रयासों से हुआ। और उस समय गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड विलियम बेंटिक द्वारा ये कानून बना करके सती प्रथा का अंत कर दिया गया। अब राजा राम मोहन राय की बात हुई है तो राजा राम मोहन राय ने ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। कब की थी? अठारह सौ उनतीस में की थी। अठारह सौ उनतीस में की थी। अब राजा राम मोहन राय के बारे में जानते हैं। इनको आधुनिक युग का प्रेरणा कहा जाता है या फिर आधुनिक युग का अग्रदूत कहा जाता है। इन्होंने कलकत्ता में ब्रह्म सभा की स्थापना की अठारह सौ अट्ठाईस में। मैं यहाँ पे एक्स्ट्रा पॉइंट भी बता दूंगी जो आपको पता होना चाहिए। और इन्होंने आत्मीय सभा की स्थापना की है, वेदांत कॉलेज की स्थापना की है। इनको संस्कृत, फारसी, यूरोपीय भाषाओं का ज्ञान था। इन्हें इन्हें भारतीय पत्रकारिता पत्रकारिता का अग्रदूत भी कहा गया। उसके अलावा यहाँ पे और कोई पॉइंट तो नहीं बताया गया एज सच, लेकिन मैं यहाँ पे और एक्स्ट्रा पॉइंट बताती हूँ। इन्होंने संवाद कौमुदी, संवाद कौमुदी, इस पर कुछ पत्रिकाएं हैं, कुछ पुस्तकें हैं जो इनसे संबंधित हैं। संवाद कौमुदी का नाम याद रखना है आपको, ब्रह्म निकल का याद रखना है, ब्रह्म निकल का। मिरातुल अखबार, मिरातुल अखबार किससे संबंधित है? तो राजा राममोहन राय से संबंधित है। राजा राममोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी थी? तो अकबर द्वितीय, अकबर द्वितीय जो सेकंड जो मुगल शासक रहे थे उन्होंने दी थी। इनको युगदूत किसने कहा था? युगदूत, युगदूत कहा है सुभाष चंद्र बोस ने कहा था। केशव चंद्र सेन जो थे वो इन्हीं के समर्थक रहे थे, जिन्हों जब इनकी मृत्यु हो गई थी, असल में इनको अकबर द्वितीय ने ब्रिस्टन भेजा था अठारह सौ तैंतीस में, जहाँ जब इनकी मृत्यु हो जाती है। और उसके बाद केशव चंद्र मौर्य ने आगे फिर शाखाओं में टूट जाएगा इनका जो ब्रह्म समाज है, तो वो तो यहाँ डिटेल में बताया नहीं गया, लेकिन रेफरेंस में आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। प्रार्थना समाज की बात करते हैं। प्रार्थना समाज की स्थापना का श्रेय किसको जाता, जाता है? ये जाता है एम जी रानाडे को, ठीक है। एम जी महादेव गोविंद रानाडे और रामकृष्ण गोपाल भंडारकर भी लिखा हुआ मिल सकता है साथ में, लेकिन M G Ranade generally option में दिखता है। कहाँ पे इसकी स्थापना की गई थी? मुंबई में की गई थी। और आ, कब की गई थी? तो इसकी स्थापना का इसकी स्थापना हुई है प्रार्थना समाज की 1867 में हुई है, 1867 याद रखना है। 1882 में, 1882 में क्या हुआ कि पंडिता रमाबाई सरस्वती
पश्चिम भारत पहुंची और रणादे की सहायता से आर्य महिला समाज का गठन किया। तो आर्य महिला समाज का गठन अठारह सौ बयासी में किया गया है। किसके द्वारा? रमाबाई और रणादे की मदद से किया गया। भारत महिला परिषद, इंडियन वुमेन काउंसिल का गठन हुआ और इसके पहले सम्मेलन में लगभग 200 महिलाओं ने हिस्सा लिया था। तो ये चीज़ें भी हुई थी। ईश्वरचंद्र विद्यासागर के बारे में जानते हैं और विधवा विधवा पुनर्विवाह। तो ईश्वरचंद्र विद्यासागर का बहुत बड़ा योगदान रहा है विधवा जो पुनर्विवाह है उनसे, क्योंकि विधवाओं को बहुत ज़्यादा झेलना पड़ता था, इसीलिए उन्होंने विधवा पुनर्विवाह के समर्थक रहे थे। रामचंद्र राय की तरह ईश्वरचंद ईश्वरचंद ने भी धर्म के वास्तविक रूप को इन सुधारों को आधार बनाने का प्रयास किया था। मतलब जैसे राजा राममोहन राय क्या करते थे कि यहाँ के जो इन साहित्य हैं या ये जो यहाँ के पुराण हैं, वेद हैं, उन सबको पढ़ करके उसके बाद वो चैलेंज देते थे, उनका सहारा लेकर के चैलेंज देते थे कि देखो महिलाओं के साथ इतने अत्याचार नहीं होने चाहिए। इसी बीच में विधवा पुनर्विवाह जो कानून है वो आता है अठारह सौ छप्पन में, अठारह सौ छप्पन में आता है। उस टाइम पे गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड डलहौजी थे। डलहौजी भी रहे थे। अगर ये ऑप्शन में नहीं मिलता है तो कैनिंग आपको लगाना है, कैनिंग भी कभी-कभी दिख जाता है, अदरवाइज डलहौजी ही टिक करना है, ठीक है। तो ये उस टाइम पे रहे थे, इसमें इन्होंने विधवा पुनर्विवाह का समर्थन किया था। अब इसके बाद कुछ यहाँ पे
तो विद्यासागर के द्वारा एज ऑफ विद्यासागर के प्रयासों से एज ऑफ कंसेंट एक्ट आता है, विधेयक सहमति आयु विधेयक लागू होता है। ये आ, कौन से सन में आया था तो इसको याद रखिएगा अठारह सौ इक्यानवे में आया था, जिसमें भी काफ़ी मतलब ऐसे विवाद संबंधित रहा था ये। उसके बाद केशव चंद सेन ने आगे का काम बढ़ाया, मतलब विद्यासागर के बाद आगे का काम इन्होंने जिम्मा संभाला। इसके परिणाम स्वरूप नेटिव नेटिव मैरिज एक्ट आता था। नेटिव मैरिज एक्ट कब आया? ये आया अठारह सौ बहत्तर में, अठारह सौ बहत्तर में आया हुआ है। और इस कानून में क्या किया गया, बहु विवाह का विरोध किया गया और जो न्यूनतम आयु है वो चौदह अठारह कर दी गई। ऑब्वियसली चौदह लड़कियों की रही और लड़कों की अठारह रही।
से संबंधित अभी हमने एक पॉइंट देखा। उसके बाद ये संस्कृत की महान विद्वान थी और ये इन्होंने क्या किया, इन्होंने पूना में एक विधवा गृह की स्थापना की, यह शारदा सदन के नाम से जाना गया। तो पूना में शारदा सदन, शारदा सदन की स्थापना किसने की है, तो रमाबाई ने की थी। आगे चल करके ये ईसाई ग्रहण कर लेती हैं और विधवा होने के बावजूद शादी कर लेती है, जिसकी वजह से इनको उतना सम्मान नहीं दिया जाता। अब स्वामी दयानंद सरस्वती के बारे में जानते हैं। यहाँ पे तो काफ़ी कम दे रखा हुआ है, लेकिन इनसे रिलेटेड मोस्ट ऑफ द जो पॉइंट्स हैं वो क्लियर करते हैं। जैसे स्वामी दयानंद सरस्वती का बचपन का नाम मूल शंकर था। इन्होंने आर्य समाज की स्थापना की है, कब की थी? अठारह सौ पचहत्तर में की थी। कहाँ की थी? तो इन्होंने आर्य समाज की स्थापना मुंबई में की थी उस टाइम पे, ठीक है। आगे चल करके इसका मुख्यालय लाहौर भी रहा था। अब यहाँ से रिलेटेड पॉइंट इनका याद रखना है कि इनकी पुस्तक का क्या नाम था, जो कि जनरली पूछा जाता है, सत्यार्थ प्रकाश इनकी पुस्तक थी, सत्यार्थ प्रकाश इनकी पुस्तक रही थी। और उसके अलावा इनकी रचना रही थी। उसके अलावा इन्होंने वेदों की ओर लौटो नारा दिया था, ठीक है, और पा, पाखंड खंडनी पटाखा पताका लहराई थी। ये सारे जो क्वेश्चन हैं ये इनसे संबंधित आते हैं। अब यहाँ से अगला अगले जो व्यक्ति हैं वो हैं स्वामी विवेकानंद जी, उनके बारे में जानेंगे।
तो यहाँ पे केवल एक पॉइंट इन्होंने बताया कि इन्होंने अठारह सौ तिरानबे में अमेरिका के शिकागो नगर में विश्व धर्म सम्मेलन में पार्ट लिया था। तो इसके बारे में सब लोग जानते ही हैं कि विश्व धर्म सम्मेलन में पार्ट लिया था। फिर उन्होंने बहुत ही भव्य शुरुआत की थी उस सम्मेलन की। उसके अलावा इनसे रिलेटेड और पॉइंट हम लोग क्लियर कर लेते हैं, जैसे कि अठारह सौ सत्तानबे में इन्होंने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की है। कहाँ की थी? कोलकाता में की थी। उसके अलावा इन को स्वामी इनके बचपन का नाम नरेश नाथ दत्त था, ठीक है। इनको, इनका जो वास्तविक नाम था वो नरेश नाथ दत्त था, लेकिन इनको स्वामी विवेकानंद की उपाधि किसने दी थी? तो महाराजा खेतड़ी ने दी थी। महाराजा खेतड़ी ने इनको स्वामी विवेकानंद की उपाधि दी थी। और इस, इनकी पुस्तकों के नाम क्या क्या रहे थे? तो राजयोग, कर्मयोग और प्रबुद्ध भारत, प्रबुद्ध भारत और उद्बोधन, ये कुछ पुस्तकें रही थी इनकी। अब सैयद अहमद खां से संबंधित कुछ पॉइंट जानते हैं, तो जो कि इन्होंने सिर्फ इतना बताया कि महिलाओं के लिए इन्होंने काम किया था, जो आ, मुस्लिम महिला वर्ग है उसमें कहा था कि समय के अनुसार कुछ परिवर्तन होने चाहिए। अब इनसे रिलेटेड जो पॉइंट है वो एक बार क्लियर कर लीजिएगा। इन्होंने अनुवाद समिति की स्थापना की, ठीक है, अठारह सौ चौंसठ के करीब वैज्ञानिक समिति की स्थापना की। सबसे इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन या इनसे बनता है वो ये बनता है कि इन्होंने अठारह सौ पचहत्तर में अठारह सौ पचहत्तर में मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना की थी, ठीक है। मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना किसने की थी? सैयद अहमद खान ने की थी। अब यही आगे चल करके अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय बनेगा 1920 में, ठीक है। ये पॉइंट आपको याद रखना था सैयद अहमद खान से। उसके अलावा इन्होंने इंडियन पेट्रियाटिक एसोसिएशन की भी स्थापना की थी। नेक्स्ट पॉइंट नौरोजी फरदूनजी। तो पारसी समुदाय में भी जो स्त्रियों के उत्थान के लिए दादा भाई नौरोजी और नौरोजी फरदूनजी ने काम किया था। इसके लिए उन्होंने राफ रास्त गुफ्तार नामक पत्रिका निकाली थी। रास्त गुफ्तार पत्रिका किसकी है? नौरोजी फरदूनजी और नौरोज जो दादा भाई नौरोजी हैं, जिनको वृद्ध पुरुष के नाम से भी जाना जाता था, उन्होंने ये पत्रिका निकाली थी। अब इन्होंने एक संघ की भी स्थापना की थी, स्त्री जर तोसजी जरतोस्ती मंडल की स्थापना इन्होंने की थी, पारसी समुदाय ने नौरोजी परिवार के सहयोग से की थी। उन्नीस सौ तीन तीन में पचास महिलाओं को इस संगठन से जोड़ा गया था। इस, इसका सबसे लंबे समय तक जो अध्यक्ष रहे थे छत्तीस वर्षों तक, वो एम कुरसेद जी रहे थे, एम कुरसेद जी ये रहे थे, ठीक है। अब बिहार से संबंधित कुछ पॉइंट क्लियर कर लेते हैं। डॉक्टर बी सी रॉय जो बंगाल के प्रथम मुख्यमंत्री रहे थे, उनकी माता अघोर कामिनी देवी के द्वारा, अघोर कामिनी देवी के द्वारा लड़कियों के लिए जो बांकीपुर गर्ल्स हाई स्कूल की स्थापना की गई थी, बांकीपुर गर्ल्स हाई स्कूल की स्थापना की गई थी। यह विद्यालय फरवरी अठारह सौ सड़सठ 1867 में छः छात्राओं से प्रारंभ किया गया था। बिहार की बिहार की राजधानी में इस शिक्षण संस्थान की अपनी पहचान है। तो ये बांकीपुर गर्ल्स हाई स्कूल कहाँ पे है? पटना में है। 1867 में स्थापित किया गया था, छः छात्राओं से स्थापित किया गया था, छः छात्राओं ने मतलब प्रारंभ में प्रवेश लिया था। और माता अघोर कामिनी, अघोर कामिनी किसकी माता थी? डॉक्टर बी सी राय जो बंगाल के प्रथम मुख्यमंत्री रहे थे, उनकी थी, ठीक है। उसके बाद रविंद्र बालिका विद्यालय खोला गया, ये रविन्द्रनाथ ठाकुर की बेटी के द्वारा खोला गया था। मधुर माधुरी लता देवी ने 1903 में मुजफ्फरपुर में चैपमैन गर्ल्स स्कूल खोला था। मतलब ये महिलाओं से रिलेटेड जो स्कूल हैं, बिहार के क्षेत्र में, उनके नाम बताए जा रहे हैं। तो आपको एक तो पहला वाला याद रखना है, एक रविंद्र वाला याद रख सकते हैं। उसके अलावा कई सारे अब यहाँ पे कुछ पॉइंट बताए गए हैं, जैसे रामकृष्ण मिशन की शाखा बिहार में कहाँ रही थी, 1922 में पटना और देवघर में स्थापित की गई थी। उसके अलावा थियोसोफिकल सोसाइटी में कहाँ, थियोसोफिकल सोसाइटी के बारे में ही पहले हम जान लेते हैं। थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना कब हुई है? 1875 में हुई है। कहाँ पे की गई थी? इसकी स्थापना न्यूयॉर्क में की गई थी। मैडम ब्लावात्स्की ब्लावात्स्की और हेनरी अल्कॉट के द्वारा की गई थी। बाद में इसका नेतृत्व उन्होंने भी किया था, अरे एनी बेसेंट ने भी किया था, ठीक है। थियोसोफिकल सोसाइटी ने अपनी शाखा बिहार में कहाँ खोली थी? भागलपुर में खोली थी। कब? अठारह सौ बयासी में खोली थी। इसकी स्थापना हुई अठारह सौ पचहत्तर में, लेकिन बिहार में अठारह सौ बयासी में इनकी शाखा स्थापित की गई। प्रार्थना समाज की शाखा बिहार में कहाँ रही थी? गया, आरा और पटना क्षेत्र में रही थी। तो ये कुछ पॉइंट रहे बिहार से संबंधित। अब यहाँ पे एक, एक दो पॉइंट और बताए गए हैं। शेख अब्दुल्ला और उनकी पत्नी बेगम वाजिद ने अलीगढ़ कन्या विद्यालय खोला। यही आगे चल करके अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के अंदर महाविद्यालय में परिवर्तित हुआ, ठीक है। बेगम रुकैया सखावत हुसैन ने कलकत्ता और पटना में मुस्लिम लड़कियों के लिए स्कूल खोले थे। तो बेगम रुकैया का भी नाम इनके लिए माना जाता है जो महिलाओं शिक्षा के लिए काम।
तो उन्नीस सौ उनतीस में बाल विवाह निषेध अधिनियम आया, चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेन एक्ट। ये इस अधिनियम के तहत ये एक्चुअली हुआ क्या, इसमें कई बार संशोधन भी हुआ है। तो इसमें 16 वर्ष और 18 वर्ष, मतलब लड़कों की 18 वर्ष, लड़कियों की 16 वर्ष की गई। और बाद में यही आगे चल करके 1978 में, 1978 में बाल विवाह निषेध अधिनियम में 21 और 18 कर दी गई, जो कि अभी भी चल रही है। यहाँ पे आपको याद रखना है कि 1929 का जो ये एक्ट आया था, इसको शारदा एक्ट के नाम से भी जानते हैं। तो शारदा एक्ट इससे संबंधित है, बाल विवाह निषेध अधिनियम से।
शिशु हत्या का प्रचलन जो था उसको ख़त्म, पूरी तरीके से ख़त्म किया गया 1870 में। उससे पहले भी काम हुआ था 1805 में, लेकिन ख़त्म नहीं हो पाया था। अब 1870 में पूरी तरीके से एकदम अवैध घोषित कर दिया गया शिशु हत्या को। केशव चंद्र सेन के द्वारा ऐतिहासिक स्पेशल मैरिज बिल 1871 का ड्राफ्ट पटना में तैयार किया गया था। तो शिशु मैरिज सॉरी केशव चंद्र सेन के द्वारा स्पेशल मैरिज बिल जो है वो 1871 का ड्राफ्ट पटना में ही तैयार किया गया था। किसके द्वारा? केशव चंद्र सेन के द्वारा स्पेशल मैरिज बिल। उसके बाद अगला पॉइंट देखते हैं, 1861 में के अधिनियम ने दहेज को अवैध घोषित कर दिया था। यह प्रथा आज भी प्रचलित है। तो अवैध ये डाउरी सिस्टम की बात की जा रही है। कई सारे संघ स्थापित किए गए, राष्ट्रीय महिला संगठन स्थापित किए गए, राष्ट्रीय महिला परिषद, अखिल भारतीय महिला सम्मेलन, ऐसे करके कई सारे सम्मेलन महिलाओं के लिए स्थापित किए गए थे। बस इनसे रिलेटेड और तो पॉइंट याद करने वाला नहीं है। और ये बिहार के परिप्रेक्ष्य में बिहार साइकिल योजना शुरू की गई ताकि कन्याओं को शिक्षा में आगे बढ़ाया जा सके और पंचायती व्यवस्था में बिहार में 50% आरक्षण महिलाओं को दिया गया है।
सो अब क्वेश्चन आंसर कर लेते हैं। स्त्रियों की असमानता के लिए पहल किसने, पहली बार किसने प्रश्न शुरू किया था? तो भारतीय शिक्षितों के द्वारा, जो भारतीय शिक्षित हैं उनके द्वारा ये प्रश्न चिन्ह लगाए गए थे। शिक्षा किस वर्ग की महिलाओं तक सीमित था? तो उच्च वर्ग की महिलाओं तक था। सती प्रथा का अंत कब किया गया? अठारह सौ उनतीस में किया गया था। विधवा पुनर्विवाह के प्रति ईश्वरचंद्र विद्यासागर जिम्मेदार थे, मतलब वो उन्होंने अपना जीवन समर्पित किया था। बाल विवाह निषेध अधिनियम कब आया था? ट्वेंटी नाइन है, लेकिन बाल तो यहाँ पे होते हैं आपके सिक्स टू नाइन, एक टोटल चार चैप्टर इसमें कवर हो जाते हैं। बाकी के जो चैप्टर हैं वो लास्ट वीडियो में कवर, लास्ट पार्ट में कवर होंगे। तो इनको रिवाइज ज़रूर करिएगा, रिवीजन कर लेंगे ज़्यादा अच्छा रहेगा। और जहाँ से इंपॉर्टेंट पॉइंट मिला करें उनको नोट कर लिया करें, जो आपको लगता है कि हाँ भूलने वाले हैं, तो जिससे ये रहेगा कि आप लास्ट टाइम में रिवाइज़ कर लेंगे। सो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड कमेंट कर दीजिएगा and thank you for watching my video.